हेलो फ्रेंड्स आज हम तमारी साथे शेयर गरीज गुंदर पाक नी रेसिपी शी आड़ा में सकती नी साथे आठकाने कमना दुखाने दूर करी सरीर मां स्पूर्ती आने एनर्जी आप तो आ गुंदर पाक आज आपने परफेक्ट माप साथे घर मा रहली वस्तुमा थी बनाव सु तो साथी सराड़ी ते शी आड़ा मां बद्धाज गुजराती घरो मां बनतो गुंदर पाक बनानू शरू करिये नवी रेसिपी सिख्वा माटे नेहा कुक बुक गुजराती चैनल ने सब्सक्राइब करो अने साथे बैल आइकोन ने जरूर थी दबाओ नवा रेसिपी वीडियो सौथी पेला जोवा माटे परफ्रेक्ट माप साथे गुंदर पाक बनावा अपने सवथी पेला इंग्रीडियन नू माप चोई लई ये तो माप माटे तामे घर मा रहेली कोई पनेक वाटकी सेट करेलियो अने ते वाटकी प्रमाणे तमारे वन फोर्थ कप अने वजन माँ पच्चास ग्राम जिटल एक कब अने वजन मा एक सो पच्चीज क्राम जिटलो मावु अने वाटकी ना प्रमाणे अड़ी वाटकी एटल bridges के 2 वाटकी निउपर 8 दी वाटकी औने वजनमा 125 ग्राम जितलू में सुक्का कोप्रानों छीनली देलू छे तो छेन एकदम सालू माम ग्रामस माम आपिये तो आपड़े खांड मावो औने नाड़िये त्रौने सर्खा प्रमाळमा 125 ग्राम जितला लेवाना छे साथे काजु ना टुकडा, बदाम ना टुकडा अने फ्लेवर माटे एलची पाउडर, जाइफर पाउडर अने सूट पाउडर ली धेला छे हावे गुंदर पाक बन्नाओं माटे में या जाड़ा तडियावाडू वासन राखेलू छे तेमा सौथी पैला अडी कब अने वजन मा 125 ग्राम जेकलू सुका कोप्रा नुँ छीन आड करी दहिए तो सुका कोप्रा मा तेलनु प्रमाण होवा थी कोई पर जातना घीना उप्योग वगर लो गेस नी फ्लेम पर अपने कोप्रा नी ड्राइ रोस्ट करी लईए जेती देमा द्रहेलो मोईस्ट्र नो भाग वयोज जाए शी याडामा अपड़ी स्कीन मा ओलनु प्रमाण ओचु थवानेली दे स्कीन ड्राइ थती होई छे जेरे सुका कोप्रा ना छीन मा सेचुरेटेट फेट अने कैलेरीज वधारे होवा थी ते स्कीन मा ओलनु प्रमाण जाडवी राखसे अने शरीड मा थाकात मणापसे तो आपड़ो कोप्रू सारीर ते ड्राइ रोस्ट थेए ग्युछे आपड़े तेने वधू परतु ब्राउन नथी करवानू हवे सेकायला कोप्रा ने मिक्सिंग बावल मा लई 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 है हवे तेज पैंड मा अरदी वाटकी अने पिंचोते ग्राम जेटलू घी आड़ करी दई है तो हवे गरम थैला घीमा अजेन मा पच्यास ग्राम अने कपना माप प्रमाड़े वनफोर्थ कप जेटला गून्द मा थी थोड़ो गून्द घीमा एड़ करीने तेने सारी रिते तड़ी लई है तो ही आपड़े गून्द ने एक साथे घीमा नथी नाखवानू थोड़ो थोड़ो गून्द अज आपड़े धीमा गैस पर एगदम सारी ते तड़ी लेवानू छे तो गून्द हाटकाने मजबूत करवानी साथे शरीर मा रोग प्रतिकारक शक्ती मा पण वधारो करे छे साथे गर्ब वती महिलाने गून्द खावड़ा आथी तेनू बैक पॉन्द ना मसल्स एटले के करोर रजूना हाटकामा मँजबूत आयावे छे आने गून्द मा एंटी एजिंग प्रोपर्टी हुवाने लिदे ते स्कीड माटे पण खुबत सारू छे तो अबड़ गून्द एकदम सारीते फुली गयो छे हवे चमचानी मद थी आर इतना जारामा गून्द ने लई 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 ये चेती वधारानू बद्धूजगी गून्द मा थी बहारावी जाए तो अबड़ तड़ायला गून्द ने चेक करिये तो तम्ये जोई शाकोची हो के एकदम गून्द फुको थाई जाये छे मिन्स ते सारी रिते तड़ाय गयो छे अने हवे ते रिते में बद्धाज गून्द ने तड़ीली धेलो छे तो हवे आ रितनी कोई पन स्टीलनी वाटकीनी मदे थी गून्दने सारी रिते क्रश करी लए तो गणी जगया एक गून्द पाकमा गून्दने आखोराखवामा आवे छे पण क्रश करेलो गुंद एकदम सारी रिते पाक मा भड़ी जाये छे औने जहरा पण दात मा चोड़तो ना थी तो अपड़ो गुंद सारी रिते क्रश थाई गियो छे हवे तेने पण मिक्सिंग भावुल मा एड करी देए हवे तड़ायला गुंद पची वधेला घीमा बे मोटी चमचितला बदाम ना टुकडा अनि बे मोटी चमचितला काजु ना टुकडा ने एड करी ने सारी रिते घीमा रोस्ट करी लई तो काजु बदाम ने घी मा रोस्ट करवा थी तेनी एक दम सरस फ्लेवर अपड़ा गुंद पाक मा आवे छे तो आपड़ा ड्राइफ फूट सारे रीते रोस्ट थही गया छे हवे तेने चम चाथी काटी और मिक्सिंग बावुल मा एड़ करी देए तो जेएक पैंड मा आपड़े काजु बदाम ने रोस्ट कही राँ छे तेज पैंड मा एक कब अने वज़न मा 125 ग्राम जिटला मावा ने एड़ करी ने तेने पड़ सारी रीते रोस्ट करी लगिये तो अपड़े मावा ने मिक्सिंग बावुल मा एड़ करी देए तो अपड़े गुंदपाक ने बज़ी जवस्टू घी मा सारी रीते स्वते थाईने तयार थाई गये छे तो अपड़े तेने हातनी मदत्ती मिक्स करी लई ए तपड़े गुंदपाक नो मिक्सर तयार थाई गये छे आ मिक्सर ने दमे कोई पन एड़ आड़ कंटेनर मा भरी ने रेफरीजरेटर मा स्टूर करी शको छो अने पजी जारे गुंदपाक बनाओ हो तयारे फक्त खाण नी चाशनी करी ने 10 मिनिट मा गुंदपाक बनावी शको छो हावे गुंदपाक माटे खाण नी चाशनी बनावा पैंड मा अड़धा कप अने वज़िन मा 125 ग्राम जेटली खाण आड़ करी दईये अने हावे मीडियम गेस नी फ्लेम पर खाण नी एक तान नी चाशनी करी लईये तो तमें जो ही शको छो के खाण सारी ते मेल्ट थे ने आपड़ू सुगर सिरप बॉयल थावा लाईगो छे जमचामालाई ने चेक करिये तो तमें जो ही शको छो के हजी अड़धा तान नी चाशनी थाए छे अई आपने गूनद पाक माटे एक तान नी चाशनी करवानी छे तो फरी पाचु शुगर सिरप ने एक थी बे मिनिट माटे उखाडी लईये तो आपने शुगर सिरप पहला करता उकड़ी ने खट थेग्यों छे हवे फरी पाची चाशनी ने चेक करिये तो तमें जो ही शको छो के एक तान नी एकदम परफेक्ट चाशनी थाए छे छेने चाशनी चेक कर वी एकदम सेली तो हवे आज समय गेशनी फ्लेम बंद करी देए अपने सुगर सिरप ने वधु पर तो उकड़वानू न थी नहीं तो गुनपाग हाड थेई जसे हवे तेमा फ्लेवर माटे एक चमची एलची पाउडर, अर्धी चमची जाइफर पाउडर अने एक चमची सूट पाउडर एड करी देए अने तेने सारी रिते मिक्स करी लईए छेसी बद्दीच फ्लेवर आपना सुगर सिरप मा एड थेई जाए हवे तयार थैला गुंदपाक ना मिक्सन ने चाशणी मा एड करी ने मिक्स करी लईए तो अहीं आपने ए वाद नो खाज ज्यान राखवानोंचे क्या अपने मिक्सन ने चाशणी मा एड करी त्यारे गेस नी फ्लेम बंद राखवानी छे वदु पड़ती कुक थैली कड़क चाशनी अपड़ा गुन्दपाक ने पण कड़क करी देशे तो बद्दीज वस्सु मिक्स थाई गये छे हवे तयार थैला मिक्स ने सेट करवा माटे मेन्या एक थाड़ी ली देली छे तेमा एक ड्रॉप जेटलू तेल आट करी देए अने थाड़ी ने सारी रिते ग्रीस करी लेए तो घीश याड़ामा जामी जाये छे पण थाड़ी ने बे टीपा तेल थी ग्रीस कर सू तो गुन्दपाक ना पीस एकदम सारे ते डी मोल थे जसे तेम ठीश घीश थाड़ी ग्रीस थाई गई छे हवे तयार थाईला गुन्दपाक ना मिक्षर ने थाड़ी मा एड़ करी देए अने तेने चमचानी मदधी लेवल मा करी लई ये हवे घीथी क्रीस करेली आर इतनी कोई पण वाटकी नी मद थी गुनपाक नी उपणनी सर्फेस ने एक सर्खी करी लईए अने हवे गुनपाक ना मिक्षर ने एक कलाक माटे ठंडू थवा दईए तो लगबग एक कलाक थाई गये छे अने आपनों गुनपाक नों मिक्षर ठंडू थाई गये छे हवे तेना पीस करी लईए अने तयार थेला गुनपाक ना पीस ने सव करी लईए तो सरीडने ताकातनी साथे रोग प्रतिकारक शक्ती माँ पन वधारों करेते वो परफेक्ट माप साथे गुनपाक खरेब बनाव माटे लखेली रेसिपी छोती होई तुम्हें वेबसेटनी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स माँ आपेली छे जो तुमने मारी आजनी रेसिपी गमी होई तुमने कमेंट सेक्षिन माँ जरूर थी केजो साथे मारा वीडियो ने लाइक अन्ने फ्रेंड्स माँ शेयर कर जो अन्ने मारी चैनले सब्सक्राइब करवानू ना पूल्स रो तो फरी मड़ी एक नवी रेसिपी साथ है